बॉलीवुड इंडस्ट्री के पॉपुलर एक्टर्स फिरोज़ खान और विनोद खन्ना दोनों जिगरी दोस्त थे। जिस फ़िल्म में दोनों साथ होते थे, वो फ़िल्म हिट होने की गारंटी मानी जाती थी। इस जोड़ी को फैंस ने खूब पसंद किया। दोस्ती के अलावा इनमें खास बात जो है, वो दोनों का डेथ। आप ये जानकर चौंक जाएँगे कि दोनों एक्टर्स की डेथ आठ साल के गैप में एक ही तारीख को हुई थी। आपको बता दें कि एक ही तारीख को हुई डेथ के अलावा दोनों के निधन का कारण भी एक ही है। दोनों ने कैंसर के कारण दुनिया को अलविदा कह दिया था। फिरोज़ खान का निधन 27 अप्रैल साल 2009 को हुआ था और ठीक आठ साल बाद 27 अप्रैल 2017 को विनोद खन्ना का निधन हुआ था। फिरोज़ खान को लंग कैंसर था, वहीं विनोद खन्ना ब्लड कैंसर से जंग हार गए थे। दिवंगत एक्टर्स फिरोज़ खान और विनोद खन्ना की दोस्ती साल 1976 में रिलीज़ हुई फ़िल्म शंकर शंभू के सेट पर हुई थी। इस फ़िल्म के ज़रिए पहली बार विनोद खन्ना और फिरोज़ खान एक साथ पर्दे पर नज़र आए थे। फ़िल्म में फिरोज़ खान ने शंकर और विनोद खन्ना ने शंभू का किरदार निभाया था। फ़िल्म के साथ दोनों की दोस्ती भी चल पड़ी। देखते ही देखते दोनों एक दूसरे के करीबी दोस्त बन गए। ऑन स्क्रीन दोस्ती के अलावा फिरोज़ खान और विनोद खन्ना ऑफ़ स्क्रीन भी अच्छे दोस्त थे। साल 1980 में आई फ़िल्म कुर्बानी में दोनों ने दोस्त का रोल प्ले किया था। फ़िल्म कुर्बानी में फिरोज़ विनोद के रोल के लिए अमिताभ बच्चन को कास्ट करना चाहते थे, लेकिन उनके पास डेट्स नहीं थी। साथ ही फिरोज़ खान छः महीने तक इंतज़ार नहीं करना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने इस रोल के लिए विनोद खन्ना को कास्ट किया। फ़िल्म की कहानी दोस्ती और त्याग की इर्द गिर्द बनी गई थी। इसके अलावा वो फ़िल्म दयाबन में साथ नज़र आए। ये मणिरत्नम की तमिल क्लासिक फ़िल्म नायकन की रीमेक थी। विनोद खन्ना ने साल 1971 में गीतांजलि से शादी की थी। इस शादी से एक्टर को दो बेटे अक्षय और राहुल हैं, जो बॉलीवुड के जाने माने एक्टर हैं। चौदह सालों की शादी के बाद विनोद ने साल उन्नीस में गीतांजलि से तलाक लिया था। ये वही साल है जब फिरोज़ खान ने भी अपनी पत्नी सुंदरी को तलाक दिया था। वहीं साल उन्नीस सौ छियासी में आई फ़िल्म जाबाज में फिरोज़ विनोद को कास्ट करना चाहते थे, लेकिन उस वक्त तक विनोद ने ग्लैमर इंडस्ट्री से दूरी बना ली थी। विनोद खन्ना की बात करें तो वो कुर्बानी, मुकद्दर का सिकंदर, परवरिश, अमर अकबर एंथोनी, इंकार, हेरा फेरी, मेरा गांव मेरा देश और पत्थर और पायल जैसी हिट फ़िल्मों में काम कर चुके थे। वहीं फिरोज खान ने आरज़ू, औरत, सफ़र, मेला, अपराध, काला सोना, धर्मात्मा, नागिन, कुर्बानी और वेलकम जैसी हिट फ़िल्मों में काम किया।